नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है रोहीत और आप देख रहे हैं टेक्निकल वंजा यूट्यूब चानल दोस्तो जैसे कि आप जानते हैं लोकडाउन चल रहा है और लोकडाउन की विज़े से हम अपने घर से बाहर नहीं जा सकते हैं और ना ही हम किसी से मिल सकते हैं तो ऐसे में सभी लोगों का अपने रिष्टेदारों से मिलने का मन करता है, अपने दोस्तों से मिलने का मन करता है, और अपने जो आज परोशी हैं उनसे भी मिलने का मन करता है, लेकिन मजबूर है, लोकडाउन चल रहा है, इस वेशे को घर से बाहर नहीं जा सकते हैं, ऐसे म कभी कभी हम कोई ऐसी जरूरी बात करते हैं या फिर कोई ऐसी बात होती है जो फिर चो की हमें लगता है कि यह हमारे पास रिकॉर्ड होना चाहिए था तो हमारे पास video call record करने का option नहीं होता है तो इस विए से हम कोई भी बात जाएदर कोई हम आपस दूसरे बात करते हैं तो उसको हम भूल जाते हैं उसके लिए हमी video call चाहिए ताकि हम उसमें video देखकर याद कर सकें या फिर कोई भी ऐसी बात हो जाती है जिसको video call की recording करना जरूरी हो जाता है तो मैं आपको बता हुआ इस video में केस तरह से आप अपने phone से किसी की भी video call को record कर पाएंगे तो चलिए video को start करते हैं लेकिन अगर दोस्तों आप मेरे channel पर नए हैं तो channel को subscribe कर लीजिए अगर आप पुराने हैं तो bell icon को उनकर लिए जिससे की मैं कोई भी नई वीडियो डालूँ तो उसका notification आपको फट से मिल जाए तो चलिए video को start करते हैं सब्सक्राइब कीजिए technical बंजा YouTube चैनल को साथ ती साथ bell icon को दबाईए latest video सबसे पहले देखने के लिए मैं हो रोहित और आप देख रहे हैं technical बंजा YouTube चैनल तो दोस्तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि वीडियो को रिकोर्ड करना इतना आसान नहीं होता है और कोई भी अपने फोन से किसी की भी वीडियो को इतनी आसानी से रिकोर्ड नहीं कर पाता तो इसमें करना क्या होता है कोई भी आपको third party app का इस्तमाल नहीं करना है कोई भी आपको application डाउंलोड नहीं करनी है इसका solution है आपके खुद के फोन के अंदर तो मैं बताँ कोई इस वीडियो में कैसे आप उसको आसानी से रिकोर्ड कर पाएंगे किसी भी वीडियो कोल को जो भी कोल आपके फोन पर आती है उसको आप आसानी से रिकोर्ड कर सकते हैं तो इसमें आपको कुछ नी चाहिए सिर्फ काम करेगा आपके फोन का screen recorder कभी भी आप किसी को भी वीडियो कोल करते हैं तो सबसे पहले अपने फोन का screen recorder on कर लीजिए screen recorder को on करने के बाद आपके फोन पर एक छोटा सा आइकन आ जाएगा जहां पर उसो करेगा कि यहां से आप recording को start कर सकते हैं तो कोल करने से पहले सबसे पहले आप उस पटन को on कर लीजिए on करने के बाद आप WhatsApp पर वीडियो कोल कर सकते हैं या फिर Facebook पर वीडियो कोल कर सकते हैं या फिर आपको इस फोन में जूम एप है वहां से भी वीडियो कोल कर सकते हैं और आसानी से किसी के भी कोल को record कर सकते है और अगर आपको यह दिकत आती है कि आपके फोन से वीडियो कोल रिकॉर्ड हो जाती है लेकिन वोईस रिकॉर्ड नहीं होती है तो आप मुझे कमट करके बता सकते हैं अपने फोन का मोडल नंबर उसमें डाल सकते हैं मैं आपको बहुत ही आसान प्रोसेजर बताऊंगा जिससे कि आपकी वीडियो कोल रिकॉर्ड भी हो जाएगी और आप उसकी साउंड भी रिकॉर्ड कर पाएंगी क्योंकि जायतर सिखायत यह आती है कि हम वीडियो को रिकॉर्ड तो कर लेते हैं लेकिन उसका साउंड उसमें रिकॉर्ड नहीं होता है तो उसका ओप्शन भी तुमारे फोन में ही मुझूद है आपको कहीं भी जाने जरूत नहीं है अगर आपको समझ में नहीं आया है तो मुझे पता दीजिएगा मैं आपको एक ऐसी वीडियो बना दूँगा जिसमें कि मैं पाकाइदा वीडियो को करूँगा उसको रिकॉर्ड करके दिखांगा और आपको पता चल जाएगा जिस तरह से वीडियो को आसानी से आप कर सकते ह तो नमस्कार आज का वीडियो इतना ही था अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दिजिएगा शेर कर दिजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा धन्यवाद